हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज मैं बात करने वाला हूँ डेंटिंग पेंटिंग कार के बारे में। जो कार में पेंट होता है उसके बारे में बात करने वाला हूँ, क्योंकि इससे पहले बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि सर डेंटिंग पेंटिंग कार के ऊपर भी वीडियो बनाइए। तो मैं फाइनली एक गैरेज में आया हूँ और उनसे मैंने बातचीत की। यहाँ पे दो तरीके से, यानी कुवैत में दो तरीके से लोग आते हैं और काम करते हैं। कंपनी में आ, कितना सैलरी मिलता है और लोकल अगर आप काम करते हैं तो कितना सैलरी मिलता है, दोनों तरीका हम आपको समझाएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप मेरे वीडियो को फेसबुक पेज में देख रहे हैं तो इस पेज को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर भी कर दें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो है डेंटिंग पेंटिंग कार के बारे में। इसमें दो तरीके से लोग कुवैत में काम करते हैं। एक लोकल जो कि इस तरीके से जो शॉप होता है उसमें जो काम लोग करते हैं उनकी सैलरी अलग होती है, और जो लोग बड़ी बड़ी कंपनी में काम करते हैं उन लोगों की सैलरी अलग होती है। तो दोनों टॉपिक पे बात करेंगे, बहुत शॉर्ट करके हम आपको बताएंगे। अगर कोई आदमी कंपनी में अगर आता है, कंपनी उसको वीज़ा देकर बुलाती है और उसको अच्छा नॉलेज है डेंटिंग पेंटिंग के बारे में, है ना, उसको अच्छा काम आता है, तो वो उसकी जो सैलरी स्टार्टिंग होगी कंपनी में वो 200 या फिर 180 से स्टार्ट लेके 220, 200 तक सैलरी लगती है। कंपनी आपको सारा चीज़ देगी, यानी इकामा भी देगी, रहने का रूम देगी, आने जाने का ट्रांसपोर्टेशन देगी और खाना जो रहेगा वो आपका खुद का रहेगा। 8 घंटे की ड्यूटी होगी, बाकी आपका ओवर टाइम होगा। अगर हम बात करते हैं लोकल, इस तरीके से जो गैराज जो खोला रहता है, अगर इस तरीके का गैराज में अगर आप काम करते हैं तो उसमें आपकी सैलरी 300 के डी, 350 के डी स्टार्ट होती है, अगर आपको काम अच्छा मालूम है तो। दूसरी चीज़ है कि इसमें सैलरी इसीलिए ज़्यादा है क्योंकि आपको खुद का सारा चीज़ है। इकामा भी आपको खुद का लगाना पड़ेगा जो कि साल भर का 600 के डी लगेगा, और आपको खुद का खाना भी है, खुद का रूम भी भरना है भाड़ा, और आपका आने जाने का भी, यहाँ तक कि आपका जो मेडिकल सारा चीज़ मतलब खुद ही का रहेगा, है ना। लेकिन कंपनी में बेनिफिट क्या होता है कि आप सैलरी थोड़ा कम कमाते हैं, लेकिन उसमें बेनिफिट ये होता है कि आपको रूम मिल जाता है, आने जाने का ट्रांसपोर्टेशन मिल जाता है, मेडिकल मिल जाता है, इंश्योरेंस भी मिल जाता है, और साल भर में आपको टिकट का पैसा भी मिलता है। और दूसरी चीज़, अगर आप किसी कंपनी में 10 साल, 15 साल या 5 साल काम करते हैं तो जब आप फिनिश जाते हैं, मतलब आप जब आप उसको बोल दिए कि अब हमको काम नहीं करना है कंपनी को, यानी रिज़ाइन दे दिए, तो उस वक्त फिर आपको अच्छा खासा एक रकम मिलता है, पैसा मिलता है, जिसको सर्विस बोलते हैं।
तो लोकल में सैलरी ज़्यादा मिलता है, लेकिन कंपनी में थोड़ा सैलरी कम मिलता है, लेकिन मेरे हिसाब से कंपनी में ज़्यादा बेनिफिट है। तो ये एक छोटी छोटी सी जानकारी थी और बहुत सारे लोगों ने बहुत पहले कमेंट किया है, तो मैं वीडियो नहीं बना पाया था किसी कारण से, और कई दफ़ा मैं भूल भी गया, सोचा कि आज बनाऊंगा कल बनाऊंगा ऐसे करके। तो आज फाइनली मैं दो गैरेज जाके मैंने बातचीत की और सारा डिटेल्स लिया है ना। तो मैं आपको वो वीडियो भी स्क्रीन में चला दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। हालांकि मैं बोला कि आप ही डायरेक्ट अगर वीडियो पे बोल दे तो शायद ज़्यादा अच्छा होगा, तो वो वीडियो पे आने से मना किया कि यहाँ पे कैमरा वमरा लगा हुआ है। तो मुदीर जो है, यहाँ का जो सुपरवाइज़र है, अरबी में सुपरवाइज़र को मुदीर बोलते हैं, वो थोड़ा दिक्कत करेगा, जिसकी वजह से वो कैमरे में नहीं आया, मेरे को सारा चीज़ बताया। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी। चलिए यहीं से वीडियो को ख़त्म करते हैं। चलते चलते आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप मेरे वीडियो को फेसबुक पेज में देख रहे हैं तो इस पेज को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर भी कर दें। चलिए थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।